हेलो इंजीनियर, स्वागत है आपका civil Guruji the civil training institute में। मैं हूं कॉर्पोरेट इंजीनियर राजीव कुमार और आप देख रहे हैं Civil Guruji. इंजीनियर, जैसा कि अभी हमारे पीछे हमारे ट्रेनी देख रहे होंगे कि आज आए हुए हैं साइट विजिट पे। आज इनका साइट विजिट है brick work लेआउट का। असल में brick work लेआउट इनका जो अभी क्लास चला है, मैं उसके बारे में पहले थोड़ा सा आपको समझा देना चाहता हूँ, समराइज कर देना चाहता हूँ, क्योंकि आज इन्होंने तक अभी तक के क्लास में इन्होंने क्या सब चीज़ सीखा है और आज क्या परफॉर्म करने आए हैं। दरअसल इनका जो एस्टिमेशन का क्लास हुआ, अब हम उसको सिखाते हैं माई बिल्ड कॉस्ट करके, जो हमारा खुद का डेवलप किया गया ऐप है, जिसके जरिए हम इनको एस्टिमेशन सिखाते हैं। और इन्होंने सफल पंद्रह दिन का क्लास इन्होंने एस्टिमेशन का सीखा। उसके बाद मैं इनको सिखाता हूँ ऑटो कैड। ऑटो कैड में प्लानिंग एंड डिजाइनिंग सिखाया जाता है, जिसमें किस तरह से प्लान करते हैं। इन्होंने जो टू डी ड्राइंग बनाया, उस टू डी ड्राइंग का जो प्लान बन के आया है, अब हम क्लाइंट को देंगे। तो क्लाइंट को ये समझ में, चूँकि सारे क्लाइंट तो पढ़े लिखे होंगे नहीं, या सारे क्लाइंट को ये समझ में नहीं आएगा किधर से एंट्रेंस है, कितना इसके अंदर स्पेस होगा, तो वो चीज़ टू डी ड्राइंग से क्लियर नहीं हो पाता है। इसीलिए क्या है कि हम उसको करते हैं brick work लेआउट करके, हम क्लाइंट को परफॉर्म करके दिखाते हैं कि हमारे अंदर का स्पेस कितना है। क्योंकि घर जब बनाते हैं तो घर आ, हमारे ज़िंदगी भर का जमा किया हुआ पूंजी रहता है। अगर वो पहले ही खराब हो जाएगा, घर बनने से पहले ही वो सारा लेआउट चेंज हो जाएगा, तो वो चीज़ें करने में हमें बहुत ही असुविधाएं फेस करने पड़ेंगी। इसीलिए क्या करते हैं, हम अपने इंजीनियर्स को सिखाते हैं कि प्लान बनाने के बाद हम क्लाइंट को कैसे दिखाएंगे कि इसके अंदर कितने स्पेस होंगे, और उसी को परफॉर्म किया वो कैसे स्पेस होगा, जो, क्योंकि जो जो मेरा वॉल है देख रहे होंगे, ये जो ड्राइंग है, ड्राइंग में हमारा जो वॉल दिखाया गया होगा, इस वॉल को अगर हम इस लेआउट के जरिए दिखा दें तो अंदर जो मेरा स्पेस बच रहा है, यही स्पेस हमारे जो लिविंग एरिया होगा, जो उसमें हम रहेंगे, वो एरिया दिखाएगा। तो इन चीज़ों के बारे में मैंने इन्हें डिटेल से समझाया, डिटेल से पढ़ाया और सारे चीज़ को ऑब्जर्वेशन के साथ मैंने इन लोगों को सिखाया। अब क्या है कि हम अपने ट्रेनिंग से बारी बारी जाके एक एक करके पूछेंगे कि उन्होंने किस तरह से परफॉर्म किया और उनका कैसा परफॉर्मेंस का एक्सपीरियंस रहा, किस चीज़ की मदद से इस चीज़ को कर पाए और इसे करते क्यों हैं। सारे सवाल का जवाब मैं इस वीडियो के माध्यम तक आपको पहुंचाऊंगा, तो आप बने रहे हमारे वीडियो में। अगर आप भी हमारे ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे toll free number nine triple one double zero one two three पर कॉल करें, जुड़े हमारे साथ। मैं अब लेके चलता हूं अपने ट्रेनिंग के पास और उनसे पूछता हूं कि उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा आज साइट पे आके। इंजीनियर्स, सबसे पहले तो आप अपना नाम बता दीजिए, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम विवेक कुमार हुआ सर।
चलिए विवेक जी, आज आपका लगभग एस्टिमेशन का आपका खत्म हो गया है, ठीक है।
जी सर।
उसके बाद आपने ऑटो कैड परफॉर्म कर चुका है, ठीक है।
जी सर।
अब आज आपने किया है साइट पे आके जो आपने ड्राइंग बनाना सीखा था क्लास में, आज जो ड्राइंग बना के जब क्लाइंट आपको देगा तो उस ड्राइंग के माध्यम से आप आज क्या किए हैं?
जी जी सर। अच्छा, brick work लेआउट किए हैं सर।
brick work लेआउट होता क्या है?
देखिए सर, हम लोग पहले सर प्लॉट लेआउट करते हैं। प्लॉट लेआउट करने के बाद जैसे क्लाइंट को हम कैसा घर बना के देंगे, उसका क्या स्पेसिंग रहेगा, कहाँ पे रूम रहेगा, कहाँ पे किचन रहेगा, तो उसके एक ओवरऑल एक मतलब व्यू देते हैं कि आपका घर बनने के बाद यहाँ पे ये चीज़ें आएंगी। तो वो पहले ही अगर वो कुछ चेंजेस कराना चाहते हैं तो वो पहले ही हमको बता सकते हैं कि हाँ मुझे यहाँ पे ये चीज़ चाहिए, जो भी उनका रिक्वायरमेंट रहता है तो वो पहले चेंजेस करने के लिए हम लोग पहले से ये सब brick work लेआउट करते हैं।
मतलब हम अपने क्लाइंट को, आपका कहने का मतलब ये है कि हम अपने क्लाइंट को ये दिखा देते हैं कि हम जो आपने, हम जो प्लान बनाए टू का, देख रहे होंगे हमारे जो व्यूअर्स हैं इस ड्राइंग को देख रहे होंगे, ये हमारे इंजीनियर्स ने बनाया है।
हाँ।
और इस ड्राइंग के माध्यम से जो ये क्लाइंट को अब हम समझाएंगे, हम उसको ये मतलब उसको श्योर कर देंगे कि आपके अंदर का स्पेस इतना होगा, क्योंकि इसके माध्यम से हम ये डिसाइड नहीं कर पाते कि कितना क्या है।
हाँ। कैसा रहेगा?
ये तो स्पेस हमने दिखा एक मेजरमेंट के जरिए नहीं, क्योंकि आ, कई सारे ऐसे होते हैं उनको इससे क्लियर नहीं हो पाता, तो वो आप अभी लेआउट के जरिए उनको क्लियर करवा रहे हैं
जी। जी। कि ज़मीन पे कैसा घर बनने के बाद कैसा दिखेगा, कहाँ पे रूम्स आएंगे, कहाँ पे बाथरूम रहेगा, कहाँ पे किचन रहेगा, कितना स्पेस बचेगा, कितना आपको स्पेसिंग छोड़ना चाहिए, एक, एक आपका बाउंड्री वॉल के बाद आपका जो मेन जो घर बनेगा तो उसमें कितना स्पेसिंग रहेगा, क्या गैप रहेगा, तो उसके हिसाब से आप अपना चीज़ों को प्लान कर सकते हैं।
कितना स्पेस बचेगा। चलिए, कैसा विवेक, विवेक नाम हुआ आपका, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका ये परफॉर्म करके?
जी सर। सर बढ़िया एक्सपीरियंस रहा सर। हम लोग एक, एक ओवरऑल एक आइडिया भी होगा कि हम लोग अपना घर कैसे बनाना है या क्लाइंट के कैसे डील करना है या क्लाइंट को कैसे समझा सकते हैं, ये brick work लेआउट के थ्रू सर।
चलिए, हमारे व्यूअर जो आपको सुन रहे हैं उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो चाहूँगा सर कि आप भी ज्वाइन करें, सिविल गुरु के साथ जुड़ें और अपना जो भी कैरियर में आप अपना आगे बढ़ें। और क्या सर।
चलिए, हमारे आ, हमारे इंजीनियर से, हमारे ट्रेनी से आपने सुना कि उन्होंने किस तरह से परफॉर्म किया, उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा, आ, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर भी किया। मैं हमारे कुछ और भी ट्रेनीज हैं जो परफॉर्म किए हैं, मैं उनसे बात करता हूं, उनको कैसा लगा मैं उनके बारे में पूछता हूं। सबसे पहले आप अपना नाम बता दीजिए।
सर मेरा नाम एमडी शारिक हुआ।
सारिक जी, आपका आज आपने क्या परफॉर्म किया है?
सर आज हम लोग ने ब्रिक लेआउट परफॉर्म किया है। ये एक तरीके से ओवरव्यू है इस तरीके से कि हम लोग किसी क्लाइंट को बताते हैं तो सब वो इमेजिन नहीं कर पाते हैं कि मेज़रमेंट के हिसाब से कितना बड़ा मेरा रूम रहेगा, कितना बड़ा टॉयलेट रहेगा। तो इस हिसाब से हम लोग ब्रिक लेआउट जैसा कि ऐसा आप लोग देख रहे होंगे, इससे एक ओवरऑल व्यू मिल जाता है कि उसके बाद वो जब आते हैं यहाँ देखते हैं फिजिकली तो उनको पता पूरा आइडिया लग जाता है। फिर उसके बाद वो चेंजेस वगैरह भी कराना चाहे तो प्रेयर में चेंजेस हो जाते हैं, जिन्हें न इंजीनियर को प्रॉब्लम होती है चेंज करने में और न क्लाइंट को प्रॉब्लम होती है।
चलिए, बहुत बढ़िया। अ, हमारे कुछ और भी ट्रेनिंग इन्होंने देखा, बखूबी उस चीज़ को समझाया। मैं आपसे अ, सबसे पहले आप आइए, आप अपना नाम बताइए, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम नीलेश कुमार हुआ।
नीलेश जी, मैं आपसे एक ही चीज़ पूछना चाहूँगा, आपने जो आज brick work लेआउट परफॉर्म किया है, उस brick work लेआउट परफॉर्म के जरिए आप क्या दर्शाना चाहते हैं?
यस सर।
ये जो आपने थ्रेड थ्रेडिंग किया है, तो ये किसकी मार्किंग की है आपने?
ये सर मैंने brick work के लिए मैंने लिया।
मतलब brick wall का मार्किंग किया, मतलब ये वॉल का पोजीशन आपने दर्शाया है।
हाँ, brick wall का। यस सर, जहाँ कहाँ पे मेरा टेन इंचेस का आएगा, कहाँ पे मेरा फाइव इंचेस का वॉल आएगा, इसी के ये थ्रेड के जरिए मैं समझाया हूँ क्लाइंट को कि कहाँ मेरा किस तरह का वॉल आएगा।
चलिए, बहुत बढ़िया। जैसा कि आप हमारे व्यूअर्स देख रहे थे कि हमने इंजीनियर से जो पूछा कि इसके माध्यम से क्या दर्शाना चाह रहे थे, तो उन्होंने बताया कि जो आज brick work लेआउट परफॉर्म है, उस brick work लेआउट परफॉर्म के जरिए वो वॉल का पोजीशन दर्शाना चाहते थे। ये वॉल का अगर पोजीशन दिखा दिया तो हमारे अंदर का स्पेस ऑटोमेटिक दिख जाएगा कि अगर ये वॉल इतना छूट गया तो हमारे अंदर में कितना स्पेस है। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी फॉर्मेटिव जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जुड़े रहे हमारे साथ। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप भी हमारे ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन करना चाहता है तो हमारे toll free number nine triple one double zero one two three पे कॉल करें। जुड़े हमारे साथ। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।